नमस्कार, Gharelu Upchar में आपका स्वागत है। कहीं भी रहें, हंसते रहें और मुस्कुराते रहें। साथियों, धन संपत्ति सबके किस्मत में है, लेकिन अगर कर्म को अच्छा किया जाए, उत्साह और हौसला बुलंद हो तो यह सब प्राप्त किया जा सकता है। तो दोस्तों, कर्म ही महान है और कर्म के पीछे ही धन संपत्ति प्राप्त होती है। भगवान भरोसे नहीं हो पाता है। तो साथियों, चले हम इस वीडियो में चर्म रोग। तो साथियों, चर्म रोग उसे कहते हैं जो चमड़े के ऊपर तरह तरह के रोग होते हैं, लेकिन उसमें से मैं कुछ रोगों का यह जो है Gharelu Upchar दे रहा हूँ। खाज हो, खुजली हो, चमड़े के ऊपर लाल चकत्ते हों, कुष्ठ रोग हो, इसके लिए यह जो है घरेलू नुस्खा अति उत्तम और कारगर है। तो साथियों, यह रोग खून के खराबी से उत्पन्न होते हैं और जिन व्यक्तियों को यह खाज खुजली हो जाता है वह खुजलाते खुजलाते परेशान हो जाते हैं और जितना ही खुजलाएंगे उतना ही आनंद मिलता है। लेकिन इसके अंदर एक प्रकार के कीटाणु होते हैं जो खुजली पैदा करते हैं। तो दोस्तों, यह उपचार ऐसा उपचार है कि इसके सेवन से खाज, खुजली, लाल चकत्ते, यहाँ तक कि अगर ज़्यादा दिन तक इसका प्रयोग किया जाए तो कुष्ठ रोग भी दूर हो जाता है। तो साथियों, इसके लिए हमें क्या करना है वह सुने। गर्म पानी को करना होगा।
यह पानी कम से कम 10 ग्राम से 15 ग्राम, यानी बिल्कुल थोड़ा, और उसमें एक छोटी चम्मच शहद डालकर उसको अच्छी तरह मिलाकर सुबह के टाइम पीना होगा, सिर्फ दिन में एक बार। इस प्रयोग को कम से कम साठ दिन तक करें जी। तो इस प्रयोग से खाज, खुजली, लाल चकत्ते और यहाँ तक कि कुष्ठ रोग भी दूर हो जाते हैं। और सबसे बड़ी बात, जो खाज खुजली में नुकसान पहुँचाने वाले खाद्य पदार्थ को न खाएँ, थोड़ा परहेज रखें कि जल्दी यह कारगर हो जाए। तो दोस्तों चलिए हम दिखाता हूँ आपको वह शहद। तो साथियों ये देखिए, ये है शहद। आपको अच्छी क्वालिटी को लेना होगा और एक छोटी वाली चम्मच, बस यही आपका सामग्री है। और गर्म पानी, तो गर्म पानी का कम से कम इसी चम्मच से आप चार चम्मच ले सकते हैं, लेकिन पानी गर्म होना चाहिए, ठंडा नहीं। तो दोस्तों आप इस प्रयोग को करें और चर्म रोग से छुटकारा पाएं। तो दोस्तों इसी तरह हम आपको वीडियो देता रहूँगा और आप घर बैठे वीडियो से लाभ उठा सकते हैं। तो हम मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।